हलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी मुझे लगता है जिनका मॉनिंग शिफ्ट में एक्जाम होगा वो लोग निकल चुके होंगे एक्जाम के लिए और जिनका ग्यारा या शाम के शिफ्ट में हैं वो भी अब निकलने की तैयारी में होंगे दोस्तों अब आप अपने एक्जाम के लिए पूरे confidence के साथ जाई है जितनी आपकी तयारी हो गई है वो बहुत बढ़िया है और इस बात कमान के चलिए ऐसा कोई नहीं होता क्योंकि यह हमेशा यह tension रहती है कि मेरा यह चूट गया वो चूट गया अब आप इस बारे हैं बिल्कुल मस्तोचिए ठीक है जितना आपका हो गया है बस आप उतने को अच्छे से आप रिप्रेजेंट करके आएं अपना अच्छे से उतना काम करके आएं वहाँ पर ठीक है और आगे की लिए जो है और भी तैयारी करते रहें और आपको करना यह है जब आपका एक्जाम हो जाए तो इस वीडियो के नीचे जो है आकर आपको जितने कोश्चन याद हो आप उस पर नीचे कमेंट करें चाया हो मैत के हो रीजनिंग के हो यह किस जीगे के हो आप कोई भी कोश्चन हो आप इस वीडियो में कमेंट करें जिसे की जो कल जिन लोगों का एक्जाम है उन लोगों की आम थोड़ी पता पाया है क्योंकि अभी तक इसका ठीक तरीके से नहीं पदा चला है कि किसके कितने कुश्चन आने वाले हैं और इस से रिलेटिट दोस्तों में एक बज़े तक एक से दो बज़े के बीच में आपको एक्सपेक्टेट कट आफ कितनी रहने वाली है वो उसकी वीडियो डा प्रिश्स जती सू की देश्स पाया में आने कर